अगर वह unique अच्छा सा लगा है आपको तो आप इस phone को ले सकते हैं वरनों कोई sense नहीं बनता है लेने का तो देखो जब भी कोई smartphone launch होता है तो उसके अच्छाईया बताई जाती हैं क्या उसमें अच्छी चीज़े हैं जो बेकार चीज़े रहती हैं कमिया रहती हैं उसको थोड़ा सा छुपाया जाता है लेकिन आज की वीडियो आप देखते रहो आपको बिल्कुल in-depth में बताने रहना तो देखो सबसे पहले बताना चांगो कि realme 9 pro पर से camera centric smartphone है ठीक है बात समझ आती है लेकिन बाकी specifications का क्या तो देखो डिस्प्ले जहां पर दी गई यह 6.4 इंचीज की है AMOLED डिस्प्ले अची बात है अंडर डिस्प्ले फिंग अपर सेंसर भी है उसमें heart rate monitor का भी option है जैसे कि smart band या smart watch के अंदर होता है लेकिन refresh rate 90 Hz का है जो की 120 Hz होना चाहिए था एक से साथ इतना महंगा phone है तो metal की frame देना चाहिए था जबकि यहां पर आपका plastic का frame है हाना कि जो C type है headphone jack है stereo speakers है दो speaker है यानी बट इसके अंदर आप SD card नहीं लगा सकते memory card नहीं लगेगा इसके अंदर जबकि बात करें realme 9 pro की इसके थोड़ी बड़ी डिस्प्ले है 6.5 इंचिस की 9 pro प्लस से refresh rate जादा 120 Hz का लेकिन LCD पैनल है quality definitely कम मिलेगी इसके अंदर bezels भी जादा है punch hole क size भी बड़ा है जो की होना ही था क्योंकि यह सस्ता variant है बाकि side mounted fingerprint sensor है इसके अंदर same plastic की framing है और color change वाला feature इसके अंदर भी है बाकि C type है headphone jack है लेकिन mono speaker HD speaker इसके अंदर नहीं है लेकिन SD card slot इसके अंदर है बाकि next बात करें camera की तो क्योंकि camera centric smartphone है launch से पहले करा launch में करा और launch के बार भी आपका advertisement करती रहेगी camera को लेकर ही realme 9 pro plus के क्योंकि इसमें 50 megapixel का sony imx 766 sensor है जो की one plus nine rt oppo find x3 pro जैसे flagship phones के अंदर आता है इसलिए इतना जादा महंगा है क्योंकि camera setup पर ही जातर पैसा लगाया गया इस phone के अंदर लेकिन फिर भी अगर camera centric smartphone आप बना रहे हो तो इसका मतला साफ है उन लोग को आप target कर रहे है जिनको camera अच्छा चाहिए तो ऐसे में 4K 30 fps ही क्यों दिया है maximum 4K 60 fps होना चाहिए था ज अगर camera के नाम पर smartphone बेशना चाह रहे हो तो जब कि बात करें realme 9 pro की इसके अंदर आपका normal setup है 64 megapixel का sensor Samsung का जो की बहुत सारी smartphones में और भी देख रहे है नॉन्मल सा आठ में का पिसल का अल्टर वाइड है दंबी के macro के साथ यहां पर आपको camera quality नॉर्मल बाकी smartphone जैसी देखने को मिलती है इसके range के realme 9 pro plus जैसी नहीं है definitely और नहीं यहां पर अपका OIS है बात कर जाए processor की तो processor में ज्यादा difference मैं कहूंगा नहीं है अगर आप gaming नहीं करते हो तो क्योंकि daily use में आपको दोनों processor सेम से ही लगेंगा और मैं इमानदारी चे बताऊ तो बट फिर भी जो आपका realme 9 pro plus है उसमें है meetac Dimensity 920 जो कि snapdragon 770 8G के similar है almost flagship performance निकाल कर दे रहा है जबकि जो आपका realme 9 pro है उसमें है snapdragon 695 जो कि vivo t1 5G में भी आ चुका है और redmi note 11 pro और poco के smart phone में भी आएगा यह भी आपका अच्छा 5G processor है 690 पर ही देखने को मिलता है यानि कुल मैंकर करें तो decent optimized processor है कोई दिक्कत नहीं होगी वैसे जल्दी शाद दला दो अगर चैनल पर पहरी बार आया तो subscribe करकर bell icon दबा दो regular videos देखकर channel को support करो खेला पर next बात के रहे battery department के और बाकी चीज़ों कि तो realme 9 pro plus है उसमें 8 mm की मोटाई है 182 grams का weight है जिसके वज़े से battery थोड़ी कम है 45 mh की 60 watt की fast charging के साथ हाला कि box के अंदर 15 watt का adapter है बाकी wifi 6b है bluetooth वजन 5.2 भी है latest लेकिन सिर्फ 5G band का support देखने को मिलता है इसके अंदर जो की जादा होना चाहिए था अब तो का 13 band तक भी support करना है smartphone बाकी storage टाइब इसके अंदर UFS 2.2 है जो की fast होनी चाहिए थी UFS 3 इस range के अंदर जबकि दूजर charging बिलकुल आधी है 33 watt की यह लगबाकर देड़ घंटा लेगा smartphone फुल चार्ज होने में बागी storage option यहाँ पर भी same है 618GB 818GB लेकिन pro plus की तरह 256GB के अबरेंट यहाँ पर नहीं है बागी virtual RAM का option दोनों में है 13GB के RAM total हो जाएगी तो यहाँ पर अगर संबरी हम देखें तो देख उन ही लोगों के लिए है सिर्फ जिनको camera अच्छा चाहिए और camera centric smartphone देख रहे थे इस range के अंदर साथ इसको चूज करने का बागी reason हो सकता है इसका जो back design है color change वाला अगर वा unique अच्छा सा लगा है आपको तो आप इस phone को ले सकते हो वरनो कोई sense नहीं बनता है लेने का से comments के दर आप बता कौन सा smartphone आपको ज्यादा अच्छा लगा है और realme 9 pro series से अच्छे कौन से smartphone अवेलेबल है आपके हसाब से अभी market के अंदर साथी चैनल से जुड़े रहो support करो regular videos देखो उसके लिए bell icon दबाना ज़रूरी है क्योंकि notification bell सही आपको regular videos मिलेंगी इसके साथ इस वीडियो पर हमना प्यार दिखाते है वह लाइक कर दो comment section के अंदर link है instagram और telegram का वहाँ जाकर join करो साथी दो link और important है उन्हें भी जैक आउट करो बाकि शेयर कर दो इस वीडियो को ताकि बागियों को भी knowledge मिल सके मिलता हम से नेक्स वीडियो के अंदर टिल एंस टेपी इस्टेबलेश देन बबाई